बिहार के कटिहार जिले में एक अनोखा आम का बागीचा है। इसे लोग rashtravaadi aam ka baagicha के नाम से भी जानते हैं। इस बाग के मालिक हैं बिहार के मैंगो मैन के नाम से प्रसिद्ध कालिदास बनर्जी। इस बाग में आम की उनतीस किस्मों की पैदावार की जाती है। आम की किस्मों के नाम विवेकानंद से लेकर चितरंजन के नाम पर है। फिलहाल इस अनूठे आम के बाग में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के नाम पर आम की वैरायटीज विकसित की जा रही है। आम के सीजन में इस बागीचे की चर्चा जरूर होती है और लोग यहाँ से आम भी खरीदना चाहते हैं। फलों के राजा आम की कई वैरायटीज से आप अवगत होंगे। देश के कई हिस्सों के साथ साथ पश्चिम बंगाल की सीमा से सटे कटिहार की भी आम को लेकर एक खास पहचान है। खास पहचान दिलाने में जिले के एक शख्स की महत्वपूर्ण भूमिका है। कटिहार जिले में आम की खेती को लेकर महारत रखने के कारण उन्हें मैंगो मैन के नाम से भी जाना जाता है। रोतारा थाना क्षेत्र के रोतारा गांव के निवासी कालिदास बनर्जी के आम बागीचे में लगभग चार सौ पचास आम के पेड़ हैं। इसमें लगभग उनतीस वैरायटीज के आम हैं। क्रॉस ग्राफ्टिंग तकनीक से कालिदास बनर्जी ने कई आमों को स्वाद, सुगंध और साइज के लिहाज से आकर्षक रूप दिया है। बड़ी बात यह है कि इस आम के बागीचे को लोग राष्ट्रवादी आम बगीचे के नाम से भी जानते हैं। इसके पीछे की वजह काफी रोचक है। दरअसल आमतौर पर किसी भी नई चीज का नाम अपने परिवार के सदस्य के नाम पर रखने का प्रचलन है, मगर राष्ट्रवादी विचारधारा के कालिदास बनर्जी क्रॉस ग्राफ्टिंग के तरीके से तैयार आम की किस्मों को महापुरुष, वैज्ञानिक या देश की उन्नति में महत्वपूर्ण योगदान निभाने वाले लोकप्रिय और महान हस्तियों के नाम पर रखते हैं। कालिदास बनर्जी महान साइंटिस्ट चितरंजन के नाम पर चितरंजन आम का पेटेंट ले चुके हैं। वहीं विवेकानंद आम सिर्फ कटिहार ही नहीं बल्कि आसपास के जिलों के साथ साथ बंगाल में भी खासा लोकप्रिय है। इस आम का भी पेटेंट लेने की प्रक्रिया चल रही है। कालिदास बताते हैं कि वो देश और दुनिया में नए भारत का अलख जगाने वाले प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के नाम पर क्रॉस ग्राफ्टिंग प्रोसेस के जरिए नई किस्म बनाने की कोशिशें कर रहे हैं। मैंगो मैन बताते हैं कि बिहार के किसानों की ओर से इन दोनों लोकप्रिय नेताओं की पहचान से जुड़ी ये एक नायाब उपहार होगा। फिलहाल आम की इन दोनों किस्मों पर काम चल रहा है और जल्दी ये दोनों किस्में देखने को मिलेंगी। तो आपका क्या ख्याल है इस आम की प्रजाति के बारे में? हमें कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। इसी तरह की और दिलचस्प किस्से कहानियों के लिए देखते रहिए Amar Ujala.
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।